आज हम कच्चे आलू से बनाएंगे ऐसा स्नैक जो बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए, आलू को मैंने छील लिया है और इसे पानी से धो लिया है। अभी इसे हमें कद्दूकस करना है। तो अगर कद्दूकस करना है, थोड़ी मोटी वाली छन्नी से भी आप कद्दूकस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सभी आलू को कद्दूकस कर लिया और पानी में डाल दिया। इसे हमें दो तीन बार अच्छे से धोना है ताकि इसमें जो भी स्टार्च है ना वो निकल जाए। हमें बिल्कुल भी स्टार्च नहीं चाहिए। तो इसे दबो दबो के इसका पानी निकाल के हमें इसे दो तीन बार धो लेना है। तो ये आलू को मैं धो लेती हूँ अच्छी तरह से। देखिए, आप चाहिए तो कॉटन के कपड़े में डाल के भी अच्छे से निचोड़ सकते हैं। तो ये देखिए कितना स्टार्च निकला है। इसी तरह से हमें दो तीन बार जब तक साफ़ पानी नहीं आता तब तक धोना है। तो ये देखिए, और दो तीन बार मैं धो लेती हूँ। तो ये देखिए, और अभी भी कितना स्टार्च है। तो इसी तरह से हमें धो के पूरा जो है स्टार्च निकालना है। ध्यान रखिए, स्टार्च बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और पानी बिल्कुल भी इसमें नहीं रहना चाहिए। अच्छे से दबो दबो के इसका पानी निकाल दीजिए। एकदम पानी निकाल दिया है मैंने। देखिए इस तरह से अच्छे से दबो दबो के पूरा जो है पानी मैंने निकाल दिया है। तो ये देखिए आलू के लच्छे हमारे तैयार है। तो इसे बाउल में डाल देते हैं। अभी इसमें तो बस थोड़ी हल्के फुल्के ही मसाले और चीज़ें हमें ऐड करने हैं। तो यहाँ पे वन फोर्थ टी एस पी चम्मच जितना मैं काली मिरी पावडर डाल रही हूँ। एक हरी मिर्ची डाली है मैंने। साथ ही में ना आधा चम्मच चीली फ्लेक्स डालेंगे, अगर है तो डालिए, नहीं है तो फिर हरी मिर्च एक और डाल सकते हैं आप। इसे ना टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैं एक मैजिक क्यूब डालने वाली हूँ। इसलिए आपको किसी भी किराना शॉप में इजीली मिल जाएगी। इससे ना ये स्नैक्स बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अगर मिल जाए तो ज़रूर डाल के देखिए। स्वाद के अनुसार डालेंगे नमक। नमक अच्छे से डालने के बाद थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया। अभी इसे ना बाइंडिंग के लिए हमें ज़रूरत है कॉर्नफ्लोर की। तो सब पहले दो चम्मच डाल के देखेंगे, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। इससे ना बाइंडिंग अच्छी होती है और स्नैक जो है एकदम कुरकुरा बनता है। और दो चम्मच हम लोग इसमें मैदा डालेंगे, या फिर आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं मैदे की जगह। तो यहाँ पे दो चम्मच मैं मैदा डाल रही हूँ। और पहले बाइंडिंग करके देखेंगे, अगर ज़रूरत लगी तो और एक आध चमचा डाल देंगे। पहले पहले मत डाल दीजिए ज़्यादा है, क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा चावल के आटे की या कॉर्नफ्लोर की ज़रूरत नहीं, बस हल्का सा बाइंडिंग आ जाए इतना ही हमें इसको आटा डालना है इसमें।
तो यहाँ पे देखिए मिक्स कर रही हूँ, लेकिन ऐसे लग रहा है कि और थोड़ा सा आटे की ज़रूरत है क्योंकि अच्छे से बाइंडिंग नहीं हो रहा है, ये खिला खिला ही अभी तक है। तो इसमें और एक मैं चम्मच कॉर्नफ्लोर और मैदे का डाल देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैं एक चम्मच और कॉर्नफ्लोर लिया है और एक चम्मच मैदा। ज़्यादा आटा नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होगा, ये इसमें आटा ज़्यादा डालेंगे उसका टेक्सचर भी बिगड़ जाएगा और टेस्ट भी बराबर से नहीं आएगी हमारे स्नैक्स की। तो इसके लिए एक चम्मच ही और यानी टोटल तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर और तीन चम्मच मैदा मैंने डाला है। अच्छे से अभी मिक्स कर लेते हैं। तेल को मैंने कढ़ाई में गरम करने रखा है। अभी क्या करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसका ना थोड़ा से छोटे छोटे बॉल हमें बनाने हैं। तो अभी ये देखिए आसानी से इसमें बॉल बन सकते हैं। और पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि आलूओं को पानी छूटता है और इससे ही अपना ये बाइंडिंग हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे हमें बॉल बनाने हैं। ज़्यादा बड़े भी बॉल मत बनाइए, छोटे छोटे ही हमें बॉल बनाने हैं। इससे क्या फ्राई करने में आसानी होगी। और बच्चों को तो ये स्नैक्स आप एक बार ज़रूर बना के दीजिए, बहुत पसंद आने वाले, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरह से मैंने बॉल जो है बना ली है और तेल भी गरम करने रखा है। और गरम तेल में हमें इसे थोड़ा सा सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। और मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिए ताकि जो है स्नैक्स हमारा बॉल जो है अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई हो जाए और एकदम क्रिस्पी बने। तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। एक साइड से अच्छे से फ्राई होने दीजिए, फिर इसे पलट के दूसरी तरफ फ्राई करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ये फ्राई हो रहे हैं, खाने में बहुत ही सच्ची कहती हूँ बहुत टेस्टी लगता है ये स्नैक्स। आप ज़रूर एक बार बना के देखिए। और चीज़ें भी कितनी कम लगती है, जो घर में आपके पास चीज़ें अवेलेबल है उसी में से ही आप इसे बना सकते हैं। हमेशा क्या अलग अलग स्नैक बनाए समझ में नहीं आता है, तो उस समय ये स्नैक्स आप ज़रूर बना के देखिए एक बार। तो ये देखिए बॉल हमारे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। अलट पलट के मैं इसे थोड़ा सा सुनहरा होने तक फ्राई कर लेती हूँ। आप चाहिए तो इसे अपने पात्रा में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा और इसका हल्का कलर डार्क होने तक हमें फ्राई करना है। तो ये देखिए इसका कलर देखिए डार्क हो चुका है, इतना ही कलर हमें चाहिए। तो इसे निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए सभी बॉल में इसी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। अभी चलते हैं आगे क्या करना है उसकी तरफ। तो ये बॉल तो हमारे फ्राई हो चुके हैं। तो पैन में मैंने दो चम्मच तेल लिया है। इसमें ना थोड़ी आठ से दस लहसुन की कलियाँ आप एकदम बारीक कट करके डालिए। थोड़ा लहसुन ज़्यादा डालेंगे ना तो स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो लहसुन को हमें थोड़ा सा हाई फ्लेम पे ही भूनना है। गैस का फ्लेम ध्यान रखिए हाई पे रखिए। और इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा हल्का सा क्रंच इसका रहना चाहिए, तब तक ही हमें भूनना है। थोड़ा आधा प्याज मैंने बारीक कट करके डाला है इसमें। तो प्याज को भी हल्का सा ही भून लेते हैं, उसका क्रंच बना रहना चाहिए, ओवर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ध्यान रखिए जो भी सब्ज़ी आप इसमें यूज़ करेंगे उनका क्रंच होना चाहिए, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए सब्जियाँ। तो देखिए प्याज को भी थोड़ा सा भून लिया है मैंने। अभी इसमें ना कुछ सब्ज़ी ऐड करेंगे जो आपको अच्छी लगती है वो आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च, थोड़े चौकोर बड़ी टुकड़े में मैंने कट किया है। और साथ ही में आधा प्याज मैंने इस तरह से थोड़े मोटे टुकड़े में कट किया है। आधा प्याज को बारीक कट करके यूज़ किया था, आधा प्याज मैंने यहाँ पे लच्छे जैसे चोड़ चो, चौकोर टुकड़ों में कट करके यूज़ किया है। और आप चाहिए तो यहाँ पे गाजर भी यूज़ कर सकते हैं, बीन्स भी डाल सकते हैं, जो आपको अच्छी लगती है सब्ज़ी डाल सकते हैं। तो प्याज के साथ जो सब्जियाँ डाली थी वो भी अच्छे से भून रही है। तो हाई फ्लेम पे सब्जियाँ जब फ्राई करते हैं ना तो इसमें एक स्मोकी फ्लेवर आता है, वो तो हमें बहुत ज़रूरी है स्नैक्स के लिए। तो थोड़ा थोड़ा देखिए सब्जियों पे दिख रहा होगा हल्के हल्के से दाग आए, यानी हमारी सब्जियाँ भी अच्छे से पक चुकी है और उनका क्रंच भी बाकी है। इतना ही हमें इसे पकाना है। तो इसमें कुछ सॉसेस ऐड करेंगे जिसमें जाएगा एक चम्मच भर के रेड चिली सॉस, एक चम्मच यहाँ पे मैं soya sauce, dark soya sauce मैंने यूज़ किया है, एक चम्मच भर के सॉरी वन फोर चम्मच जितना हम लोग इसमें काली मिरी पाउडर डालेंगे। और आधा चम्मच यहाँ पे मैं काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। इससे ना कलर बहुत अच्छा आएगा। नहीं तो आप फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फूड कलर से अच्छा अगर आपके पास लाल मिर्ची पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है तो वो डाल दीजिए, इससे टेस्ट भी और कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक चम्मच मैं यहाँ पे शेजवान चटनी डाल रही हूँ और एक चम्मच भर के टोमेटो केचप डाल रही हूँ। इससे चटपटा फ्लेवर आएगा तो खाने में बहुत अच्छा लगेगा स्नैक्स। तो वापस से हल्का मिक्स करते हैं। अभी गैस को मैंने एकदम लो पे रखा है, नहीं तो मसाले वगैरह जो सॉसेस डाले हैं वो जल सकते हैं। तो अभी इसमें ना थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो आधे कप जितना मैंने यहाँ पे पानी डाला है, ज़्यादा पानी नहीं है। आपको ग्रेवी कितनी गाढ़ी या पतली चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी एडजस्ट कर लीजिए।
तो पानी डालने के बाद भी हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है तो सब्ज़ी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। स्वाद के अनुसार डालते हैं नमक तो नमक थोड़ा कम ही डालिए क्योंकि सॉसेस में भी नमक होता है तो इसके लिए कम ही डाला है। तो अभी इसे ना ग्रेवी को हमें गाढ़ा करना है तो क्या करना है, एक बाउल में मैंने एक चम्मच लिया है कॉर्नफ्लोर और इसमें पानी डाल के इसका घोल बना लिया है, इसे डाल देंगे। इससे क्या होगा, ग्रेवी हमारी एकदम गाढ़ी हो जाएगी। जैसे रेस्टोरेंट में वगैरह रहते हैं ना, ऐसे गाढ़ी ग्रेवी वैसे ही बनेगी। तो ये देखिए, लाल मिर्ची पाउडर डाली थी ना काश्मीरी तो उसकी वजह से कलर भी देखिए कितना ज़बरदस्त आया है। अच्छे से मिक्स कर लिया है, सॉस भी हमारा गाढ़ा हो चुका है। अभी इसमें जो बॉल फ्राई करके रखे थे उसे डाल देंगे। और ये देखिए हमारा स्नैक्स हो गया है तैयार। तो कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। गर्मा गर्म इसे खाने बच्चों के लिए सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ऊपर से ना थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और मिक्स कर लेते हैं, ज़बरदस्त टेस्टी लग तो इसे गर्मा गर्म हमें सर्व करना होता है। सॉस बना के आप रख सकते हैं, लेकिन जब भी सॉस सर्व करना है तभी इसमें बॉल्स डाल के सर्व कीजिए ताकि ये बॉल्स एकदम सॉफ्ट ना होए। तो ये देखिए हमारा स्नैक्स हो गया है तैयार। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए रेसिपी आपको कैसी लगे। रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक्स, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन पे भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे नई रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके।